महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे Margadarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कभी-कभी कोई मौका होता है जो जीवन में बहुत ज़्यादा विशेष होता है। वैसे तो हर दिन ही धार्मिक प्रवृत्ति को मानने वाले पूजा करते हैं, नियम करते हैं, उपाय करते हैं, परंतु दोस्तों जब ऐसे मौके हमारे जीवन में आ जाएं तो उन बेहतर मौक़ों का फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहिए। क्या और कैसे वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो इतना कहना चाहती हूँ कि आप वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि बहुत ही बेहतर मौका है दोस्तों। क्योंकि देखिए, ज्येष्ठ मास की अमावस्या को शनि जयंती मनाते हैं। अब हर कोई परेशान है कि उसका काम नहीं बन रहा है, अगर नौकरी नहीं मिल रही है, लाख प्रयास करके मतलब जूते टूट जा रहे हैं लेकिन काम कोई हो नहीं पा रहा है, कमेंट लगातार भरे पड़े हैं। तो आप सबके लिए सुनहरा ये मौका है कि आप बस वीडियो में बने रहिए। विश्वास से कहती हूँ, यदि विश्वास है तो भगवान है, इतना समझ जाइए आप। अपना घर नहीं हो पा रहा है, अपने जीवन से समस्याएं नहीं जा पा रही हैं, मतलब एक चीज़ को आजकल हाथ लगाएं तो वो चीज़ बस हो नहीं पा रही है, इससे पूरी दुनिया परेशान है। 19 या 20 सबके लाइफ में ये चीज़ें लगी हुई हैं, तो घबराएं नहीं। बेहतर, बहुत बेहतर मौका है, बेहतर नहीं इसको बेहतर मौका कहूँगी। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं इस मौके को इतना बेहतर क्यों कर रही हूँ, हर मास तो अमावस्या आती है। देखिए, जो ज्येष्ठ मास की अमावस्या है वो है 6 तारीख को, 6 जून को। अब 6 जून को अमावस्या तो है ही, इस दिन जो है वट सावित्री भी होगा, तो चलिए सुहागन है तो वो काम करेंगे। लेकिन विशेष घर परिवार में, आपके घर में बच्चे हैं, आपके घर में बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, सबके साथ समस्याएं लगी हैं। जो भी समस्याएं लगी हैं, विश्वास से कहती हूँ आप बस इन उपायों को कर लीजिएगा। और 6 जून को सबसे बड़ी चीज़ शनि जयंती है, शनिदेव का जन्मदिन मनाया जाएगा। अब पूरे साल में आप पीपल की पूजा करते हैं, मैं भी बताती हूँ कि आप पीपल की पूजा करिए, नियम करिए, उपाय करिए, तो आप करते भी हैं। लेकिन दोस्तों आज का जो ये दिन है, यानी कि 6 जून का जो दिन है, वो दिन विशेष इसलिए हो जाता है कि ये पूरा जो साल है वो मंगल का है और मंत्री कौन है? शनि। अब राजा किसके कहने पे अपने सारे डिसीजन लेता है? मंत्री के। तो बहुत विशेष दिन है, आप अपने जीवन के सभी जो कष्ट हैं उनको दूर कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ तक बता दूं कि 50 से 60% समस्याएं दूर हो जाती हैं। अब चलिए यही सब बताने में मेरी वीडियो हो जाती है लंबी, फिर दिक्कत होती है, तो जल्दी जल्दी हम कोशिश करते हैं कि हर चीज़ों को आ, समझ पाएँ। पहली चीज़ तो है ये है दोस्तों कि आज का दिन एक तो और विशेष कारण होता है। एक कहावत है ना, आपने भी सुना होगा कि मौका अच्छा है चौका मार लीजिए। बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही मौका है, आप इस दिन का लाभ उठा सकते हैं। क्योंकि देखिए, वृषभ राशि में सूर्य और चंद्रमा एक साथ रहते हैं। अब ऐसे में जब शनिदेव को प्रसन्न करने का कोई उपाय करते हैं तो वो उपाय और ही ज़्यादा फलीभूत हो जाता है। वैसे तो हर समय छाया दान, शनि पूजा वगैरह वगैरह चीज़ें होती हैं, लेकिन ये छः जून का जो मौका है वो मत चूकिएगा। अमावस्या क्या है, कैसे है, क्या क्या उपाय करना है, मैं वो अगली वीडियो में आपको बता चुकी हूँ। तो नहीं चेक किया तो आपने चेक कर लीजिएगा, वो वीडियो भी बहुत खास है। पितरों के लिए क्या करना चाहिए सब कुछ बता चुकी हूँ। अब चलिए विशेष बता देती हूँ कि इस दिन क्या करना है और कैसे इसका फ़ायदा उठाना है। अब दोस्तों आपको बता रही हूँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना भूल जाते हैं आप लोग, लाइक करना मत भूलिएगा। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इस तरह की विशेष बातें जो है आपको इस चैनल पे पता लगती रहेंगी। तो ज़रूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ जुड़ जाएँ। तो ये तो मैंने चीज़ें बता दी। देखिए दोस्तों, इस जो ये साल है, परेशान राशियाँ विशेषकर पाँच छः राशियाँ ज़्यादा परेशान हैं। जैसे कि देखिए कर्क राशि को जो है वो सिक्स ढैया चल रही है, वृश्चिक राशि को भी चल रही है ढैया, और मीन, मकर, कुंभ को जो है वो चल रही है साढ़े साती। वहीं पे तुला के देख लें तो पंचमत शनि है, जिनको कि पनौती भी बोला जाता है, तो नाना प्रकार की दिक्कतें हैं। अब ऐसे में हो ये रहा है कि जब हम किसी काम में हाथ लगा दें, मतलब एक छोटा सा काम हम सोच लें, यहाँ तक कि ये सोच लो कि बच्चों का विवाह हो जाए। देखिए जब भी कुंडली देखने बैठती हूँ नाना तरह की दिक्कतें, अगर छोटे से छोटे काम की तरफ ऐसे लोग हाथ डाल रहे हैं वो काम भी उनका रुक जा रहा है। तो मौका बहुत अच्छा है और इस मौके का लाभ उठा लीजिए। विशेषकर जो मैंने अभी राशियों के नाम लिए, कर्क, वृश्चिक, मकर, कुंभ, मीन और तुला, आप लोग ज़रूर इस काम को करिएगा। वैसे हर राशि के लोग कर लें तो उनके लिए बेहद रामबाण ये साबित होने वाला है। अब देखिए दोस्तों, इसमें कोई भी दो राय नहीं है कि 6 जून को हमारी अमावस्या है हर स्थिति में। जो लोग लक्ष्मी प्राप्ति का उपाय वगैरह मैंने कई वीडियो में बताया था, वो लोग भी 6 जून को करेंगे। स्नान दान करने वाला, जो दहलीज वगैरह पे उपाय करने वाला, सब मैं अगले वीडियो में बता चुकी हूँ, सब आप लोग 6 जून को करिएगा। वट सावित्री व्रत भी है, तो सुहागने तो आज व्रत करेंगी और नहीं व्रत करेंगी तो पूजा पाठ नियम धर्म अपना सब लोग कर लीजिएगा। अब एक प्रश्न बहुत ज़्यादा आ रहा है कि क्या आज हम सिंदूर लगाएंगे? बिल्कुल लगाएंगे, क्योंकि आज वट सावित्री है। तो जैसे सोमवती अमावस्या होती है, वट सावित्री, ऐसे विशेष अमावस्या पे सिंदूर लगाना अवश्य ज़रूरी होता है, तो इसलिए आप इस काम को कर लीजिएगा, इसमें कोई दो राय नहीं। हाँ, बाल वगैरह नहीं धोना है। अब आपको करना क्या है, पहली चीज़ बता दूं दोस्तों, आपको बहुत ही सरल तरीके से बता रही हूँ कि आज आप एक काम कर लीजिएगा, शनि जयंती है तो आप हो सके तो आप तेल का दान करिएगा, सरसों के तेल का। गुरुवार का दिन है, 6 जून है। अब ये मत पूछिएगा कि किसको दें, आप ज़रूरतमंद को देंगे सबसे बेहतर होगा आपके लिए, सबसे ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। अब दूसरा एक काम जो कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और जीवन में बहुत इसका परिणाम देखने को अच्छा आता है दोस्तों, छाते का दान। छाता आप वैसे काला ले लें, लेकिन किसी कलर का छाता लेकर आप किसी ज़रूरतमंद को, विशेषकर मजदूर वर्ग को आप जब देते हैं, आप देखते देखेंगे कि ईश्वर आपके ऊपर कैसी छत्र छाया, कैसी माया बना देते हैं। क्योंकि शनि के जो दान होते हैं ना, उसमें विशेष जूता, छाता, काले कपड़े, ये सब विशेष होते हैं। तो उस विशेष में भी विशेष आज आपको बता रही हूँ, छाते का दान करिए, क्योंकि छाते के दान से ना ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनती है। शनिदेव चाहे जितने भी कष्ट आपको दे रहे होंगे, क्योंकि आजकल की जो ये समस्या मैं देख रही हूँ उसमें एक बहुत ही कॉमन समस्या है कि काम कोई नहीं बन रहा है। आप छोटे से छोटे काम को पकड़ लीजिए, वो काम भी विलंबित हो रहा है, तो घबराने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। हो सके तो आप चाहेंगे तो बहुत महंगा छाता नहीं मिलता, आप दान करिए और दान करके देखिए, तेल का दान करिए, सरसों के तेल का। अब यदि भगवान ने आपको सामर्थ्यवान बनाया है, आप कुछ और कर सकते हैं, तो आप एक उपाय और कर लीजिएगा। कौन सा उपाय? तो देखिए, आज काले कपड़े ले लीजिए। ज़रूरी नहीं है कि आप ये कपड़े बहुत महंगे लें, आप कोई भी दुपट्टा ले सकते हैं, काले काले ग्यारह या पाँच या एक, आप किसी को दान कर सकते हैं। ऐसा करने से ना आपकी शनि जो है शुभ फल देने लगते हैं, क्योंकि आजकल के समय में जो है वो शनि से जुड़ी हुई समस्याएं ना, छाया दान, पूजा पाठ सब कुछ करने से दूर ज़रूर होती हैं, लेकिन इस तरह के विशेष मौक़ों का लाभ उठाने से शीघ्र ही इसका फल आपको देखने को मिलता है। अब अगली चीज़ जो कि आप ज़रूर कर सकते हैं, आज देखिए काले तिलों का दान किसी मंदिर में ले जाके कर लीजिए, कर दीजिए, क्योंकि मंदिर में तिलों का उपयोग हो जाएगा, तो ये आप कर सकते हैं। ये सब काम आप लोग कर लीजिए। और दूसरी चीज़, आज हर जगह देखेंगे आप, चाहे छोटे शहर में, बड़े शहर में रहते हों, कहीं भी रहते हो, आप मज़दूर जो होते हैं ना, आप उनको नमकीन का पैकेट दान कर सकते हैं, नमक वाली चीज़ों का दान कर सकते हैं, जलेबी खिला सकते हैं उन्हें, तो संभव हो। और अगर आपके घर पे कुछ मज़दूर लगे हैं तब तो पूछिए ही मत, तब तो आप उनको ज़रूर खिला सकते हैं। इस तरह से ये जो छोटे-छोटे उपाय हैं ना, वो देखिए आपके जीवन में चमत्कार कर सकते हैं। आप सारे मत करिए ना, जितने सारे मैंने बताया मत करिए, एक या दो कर लीजिए। अब अगला और विशेष है दोस्तों, जो शनि का प्रभाव होता है वो होता है हमारे पैरों पे। तो पैरों के जूते, चप्पल, ये सब दान करने से शनि विशेष कृपा देते हैं। वैसे तो शनि की जो प्रिय चीज़ है वो चमड़े के जूते हैं, लेकिन चमड़े के जूते काफ़ी महंगे आएंगे, हर कोई खरीद नहीं सकता, दान नहीं कर सकता। इसलिए बताती हूँ कि आप कोई भी चप्पल ले लें, जूते ले लें, और ये काम करने वाले किसी को, अपने घर में भी काम करने वाले को आप दान कर सकते हैं। तो शनि का ये दान आप सबके लिए शुभ होगा, चाहे आप किसी भी राशि के, किसी भी लग्न के हों, तो बिल्कुल इसमें सोचना नहीं है। और ध्यान रखिए, शनि अगर मजदूरों की आप मदद करते हैं, उनकी सहायता करते हैं, तो वे आप पे बेहद कृपा बरसाते हैं। ये तो हो गई ज़रूरी बातें जो आपको करना है। एक और विशेष चीज़ बताती हूँ जिसको गांठ बांध लीजिए आप लोग। और हाँ दोस्तों, मुझसे कुंडली दिखाकर पर्सनल परामर्श लेना चाहते हैं, जीवन की किसी, किसी भी कठिन समस्या का समाधान चाहते हैं, तो देखिए, किसी भी नंबर पे आप विश्वास ना करिए, केवल यही नंबर मेरा है जिस पे कि आप आ, मुझे कॉल कर सकते हैं, क्योंकि दूसरे कमेंट बॉक्स में आजकल नंबर काफ़ी दिए जा रहे हैं जो कि दिक्कत हो सकती है आपको। केवल मेरा अभी एक ही नंबर है। तो अब दूसरी चीज़ जो कि मैं आपको बताना चाहती हूँ वो है दोस्तों बहुत बहुत ज़्यादा विशेष। देखिए, जीवन में आप कुछ पुण्य कर्म करिए या ना करिए, लेकिन कभी भी गरीब मजदूर का एक पैसा मत मारिए। आप उनकी मजदूरी दस रुपये दो रुपये बढ़ा के दीजिए, ना मन हो मत दीजिए, लेकिन कभी भी उनके एक रुपये मत आप न लीजिए। अगर वो आपके यहाँ से काम छोड़ कर जाते हैं तो आप इस गुस्से में मत उनके पैसे रखिए कि ये मेरे यहाँ से काम छोड़ के, बिल्कुल उनको पूरे पैसे दीजिए। नहीं तो आप जीवन में चाहे होंगे लक्खी मल करोड़ी मल, लेकिन आपको धरती में मिलते देर नहीं लगेगी। तो किसी के बेवजह पैसे आप मत रखिए अपने पास, उसे ज़रूर दीजिए, क्योंकि आज आप सुखी हैं कल को सज़ा इसके लिए अवश्य मिलेगी। प्रकृति वही चीज़ें आपको देती है जो आप करते हैं, ध्यान रखिएगा इस विशेष बात को। और हाँ, चलिए दोस्तों, अब विशेष एक और बात आपको बता देती हूँ कि मैं तीन जून को रात को साढ़े आठ बजे लाइव जुड़ रही हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आपको समय होगा तो आप ज़रूर लाइव में आएंगे। बहुत सारी विशेष बातें होंगी और आपके प्रश्न होंगे, आपकी समस्याएं जो है जहाँ तक कोशिश करूँगी आपके प्रश्न भी काफ़ी लेने की। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल रही होगी। मैं मिलती हूँ अन्य वीडियो में। धन्यवाद। हर हर महादेव।